ओम नमस्षिवाय यंत्रों के कई प्रकार होते हैं, जिसमें से एक प्रकार है आतिश यंत्र आतिश यंत्र उन यंत्रों को कहा जाता है, जिने जला कर प्रयोग में लाए जाता है कोई भी नक्ष बनाईए और उसको जला देजे और अपनी मुराद पूरी की जिए इस तरह के यंत्रों को आतिश यंत्र कहा जाता है तो आज का मेरा जो यंत्र है वो आपको आतिश यंत्र पर ही मिलेगा और ये इतने प्रभावी होते हैं कि यहां आग जलाईगे और वहां आपका साथ ही जो है वो तड़फने लगेगा बहुती आसान और बहुती सरल तरीक है इनको करने का इसे कोई भी कर सकता है और इनमें ना के बराबर नुकसान होता है किसी भी तरह का कोई side effect नहीं होता ना आप पर ना आपके साथ ही पर बस आपको करना इतना है कि अनार की कलम, सरसो का तेल और भोजपत्र या फिर कोई भी किसी भी पेड की छाल जिस पर क्या आप इसे बना सकते है अगर भोजपत्र ना मिले तो आप किसी साधान पेपर पर भी बना सकते है क्योंकि कई बार मेरे पास प्रशन आते है कि भोजपत्र क्या होता है भूजपत्र होता है जैसे पुराने जमाने में जो है कागज नहीं होता है तो उसकी जगह पर पेड़ से बना होता है उसकी एक भूजपत्र का पेड़ होता था उसकी छाल को यूज़ करते हैं तो उसे भूजपत्र के हैं अगर आपके पास वो ना हो तो एक खोरा कागज सकते हैं इस यंत्र को बनाईए और सरसो के तेल में इसको जला रहा है थोड़ा सा सरसो का तेल इसके डालिए और इसको जला दीजिए ऐसा आपको साथ दिन तक करना है अपने प्रेमिक के घर की तरफ मुख करके अगर ना पता हो तो सूरज जहां से निकलता है उस तरफ मुख से और इस पे थोड़ा सा सरसों का तेल डाल कर आपको जला देना है इसके बाद जो है एक हफ्ते के भीतर भीतर आपका जोबी साथी है, जो भी आपका प्रेमी है वो आपके प्यार में मार हमारा डोले हैं बहुत से ऐसे साधगात हैं कि हर उपाय करके ठक चुके हैं कोई भी उनका काम नहीं बन रहा है और मेरे उपाय भी जो हैं वो कर चुके हैं लेकिन उनका कोई असर नहीं दिख रहा है और वो इसलिए क्योंकि मैं देख रहा हूं कि जितनी भी जहां पर भी जो मुश्किले आ रही हैं वो हैं मंतर को बोलन तो इसलिए यंत्र बनाईगे बहुत सिंपल है और इसको करना भी बहुत आसान है बस आप इस यंत्र को जलाईए और आपका काम हो जाएगा अब ध्यान में रखने वाले कुछ ऐसी बाते हैं जो आपको सीख लेनी चाहिए सबसे पहले अगर आप किसी भी तरह का मादक परता अगर आप यूज करते हैं पीते हैं या फिर खाते हैं तो इन चीजों से दूर रहिए ये चीजें सात्विक लोगों के लिए बनी हैं जिनका दिमाग शुद्ध हो किसी भी नशेडी या फिर कोई भी जो गलियों में गिरता हुआ पढ़ता हुआ मेरे मंतर देख लिए और किसी भी तरह का मादग परदार्थ लेने वाला इस चीज को प्रयोग में ना लाए दूसरी बात जब साधना का काल चलता है जैसे कि अगर आपने आज से शुरू किया और साध दिन तक जावब का साधना का दिन चलेगा जैसे ये साध दिन जो चलेंगे इसमें आपको ब्र जिहान में लगाई है आप म्यूजिक सुन सकते हैं लेकिन आपके भीतर एक ऐसी उर्जा उत्पन होनी चाहिए जो कि सकारात्मक हो जिससे कि आप अच्छा फील करें अगर कहीं किसी जगह पर आप अच्छा फील नहीं करें तो आँसे चले जाएगे ऐसा करने से क्या होगा कि ये जो प्रोसेस है वो साथ दिन के जगह दो दिन में पूरा हो जाएगा ये सारा कुछ मैं आपको हजारों लोगों के एक्सपीरेंस को स्टेडी करने के बाद बता रहा हूँ कि ये जो सारी चीज़े हैं ये कैसे काम करती हैं अब मैं उस गुड रहसे पर आच चुका ये वो बहुत ही लो हो जाती है और एक समय ऐसा आता है कि जब जो शराब है वो आपकी उपर कबजा कर लेती है और आपकी आत्मा को वो मार डालती है आप देखेंगे कि जो लोग शराबी शराब पीते हैं जो शराबी होते हैं उनकी एक जो औरा उनका होता है वो अलग ही तरह का हो जाता है कि उनसे दूर जाने का मन करता है आप पाएंगे कि जब भी कोई शराबी आपके पास आएगा तो आपको ऐसा लगएगा कि इससे थोड़ा डिस्टेंस से बना के रखें वो इसलिए होता है क्योंकि उनकी आत्मा जो है वो मर चुकी होती है तो कभी भी जो यह सादक है यह शराब, बीडी, गुठका इन सबसे दूर रहें अगर इन सबके आपको आदत है या फिर लत लगी हुई है तो इसको छोड़ ज़िए जितना जल्दी हो उसको छोड़िए और उसके एक साल बाद आप यह साधनाएं कर सकते हैं अपना शुद्धिकरण कीज आपके भीतर की और बाहर की उसके बाद आप साधना में आ सकते हैं तो अब मैं बताता हूं कि इसका जो दिन है वो कौन सा होगा शुक्रवार से आप इसको शुरू कर सकते हैं समय रहेगा इसका शाम के समय पांच से लेके आठ बजे तक आप यह प्रयोक कर सकते हैं इस प् कि अपने साथ कोई मीठी चीज रखें चाहे वो मिठाई हो जाए या फिर चीनी रख लीजिए या फिर जो भी या था सुमभ जो भी वहां पर हो या फिर आप मिश्री भी रख सकते हैं क्योंकि जब आप ये प्रयोग कर रहे होते हैं तो आपके आस पास कुछ ऐसी शक्तिया घूम रही होती हैं जिसको आप देख नहीं सकते हैं और उनको जो है मीठा खाना बहुत अच्छा लगता है उनको भेट चाहिए होते हैं मीठे की तो जब ये यंत्र बनाएं अपने साथ तो एक रसगुला या फिर कुछ ऐसी मीठी चीज़ रखें जिससे कि वो प्रसंद हो जाएं अब ये चीज़ अपने पास रखो गया आप तो आपका जो काम है वो इतना शिग्र होगा कि आप पहले दिन में इसका असर देख पाएंगे पहले दिन सो आपको जहां कॉल नहीं आ रहे थे वहां कॉल आने शुरू हो जाएंगे जहां पर आप कटे कटे से थे व मुझे देने पड़ेंगे क्योंकि मैं देखना चाहता हूं कि आज भी ये जो यंत्र हैं ये कितने कारगर हैं किन-किन के लिए काम करते हैं और कल्यूग में भी क्या ये काम करेंगे तो इन सभी के जवाब आप खुद देख सकते हैं इस प्रयोग को कीजिए अपने घर पे रिजल्ट मिलेगा तो वहीं घर के अंदर आपको 10% मिलेगा क्योंकि घर के अंदर सफेफटी हो जाती है कि आपको डर नहीं रहता और वो चीज़े निकल कर बाहर आने बाती जब आपकिसी वण में जाते हैं आपकिस ऐसे एकांत सिथान में जाते हैं तो वहां की चीज़े यह अलग हो जाती है, एकांत में कुछ ऐसी शक्तियां रहती हैं जो कि इनी कामों के लिए बनी है, अब जिस तरह कि आप अपनी घर में देखते हैं कि नेटवर्क बहुत अच्छा रहा होता है, सारे मुबाइल की टावर पकड़ रहे होता है, लेकिन जब आप किसी जंगल मे जाते हैं तो वहापर थोड़े कम हो जाते हैं, इसी का उलटा है, जब आप घर से बाहर किसी जंगल में जाते हैं, किसी सुनसान, किसी वीराने में जाते हैं, तो वो उन शक्तियों की पहुंच आप तक अधिक बन पाती है, वो अधिक आपके समीप आपाती हैं, और उनको रोकने के लिए कोई बंधन नहीं होता, चार दिवारी में वो चीज़े बहुत कम आपाती हैं, इसलिए जब भी कोई अनुष्ठान करें, वो बाहर करें, छट के नीचे ना करें, इससे आपको अत्यांत प्रभावशाली एक ऐसी शक्ति मिलेगी जो कि उन चीज़े को कर डाल आपको कहने की जरूत ने पड़ेगी कि गुरुजी हो नीरा, ये है वो है, आप कहोगे गुरुजी ये क्या कर दिया, ये दो दिन में कैसे हो गया, तो बहुत से ऐसे रिजल्ट आए हैं जो कि चुटकी बजाने से पहले हो जाते हैं, तो उसके लिए सारा कुछ ध्यान में रखकर आपको करना होता है, जब साधना का काल चल रहा हो, उस समय अपने विचारों पर ध्यान रखें, जो जादतर लोग गलती यहां पर करते हैं कि समय देखते हैं, इतना समय हो गया, अब तक रिजल्ट ही मिला, क्या करूँ, क्या करूँ, क्या ना करूँ, तो ये चीज दिमाग में नहीं आनी चाहिए, आपको अपनी दिमाग को उस जगह पर ले जाना जहां पर कि वो शान्त रहें, और रिजल्ट की जगह पर आपको वो सोचना चाहिए, जो कि आप भविश्य में करने वाले हैं, उसको अस्तित्व में लाएं कि अभी मेरे साथ यही हो रहा ह और अगर किसी भी तरह की दिक्कत परिशानी आए इसको समझने में, तो मुझे कॉल किजेगा 999-284-1625 पर, धन्यवाद कि अगरी आपको शोभी मेंदेए, लाएं जो कि अगर हो रहे हो हैं, उसको जगार qőि आपट्ड़ी कि अगराएं Śünü साथरा होताा हैं, आपको शोक्या, इसक्तास Нartained n amaranth, परूल कापकों सिन्यवार्श दिससें अगर आपकों संपतार अपकों सेल्धों सक्तों लाएं सं